अगर आप अपने नाम के आगे फ्यूचर में हमेशा के लिए डीआर यानी कि डॉक्टर लिखवाना चाहते हो तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारा स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, हमारी स्ट्रेंथ क्या है, हमारी वीकनेस क्या है। अगर वो अगर वो मार्क्स कम आ रहे हैं तो क्यों कम आ रहे हैं। ये जो बच्चे बेटा तुम जो neet का एग्जाम देने जा रहे हो, ये तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम बाहर से बाहर निकले, अचानक से चिंटू से बात हुई, चिंटू तो चला गया एम्स। अगर आपके जीवन में ये वर्ड आता है ना बैकलॉग, तुम्हारी जो लक्ष्य है वो भी तो प्रैक्टिकली हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है ना। हेलो बच्चों, नमस्कार, मेरा नाम है सागर बड़जात्या और मैं आपका स्वागत करता हूं इस खूबसूरत से प्लेटफॉर्म Physics Wallah पे। आज का जो ये वीडियो है, अगर ये वीडियो आप ध्यान से सुनते हो और अगर आप अपने नाम के आगे फ्यूचर में हमेशा के लिए डीआर यानी कि डॉक्टर लिखवाना चाहते हो तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बच्चों इस वीडियो में हम जानेंगे, बहुत लोग कहते हैं कि ये करना है ये हो जाएगा, ये करोगे तो वो हो जाएगा, लेकिन अगर हम ये जान लें कि हमें क्या नहीं करना है, ऐसी कौन सी गलतियां हैं, ऐसी कौन सी 11 मिस्टेक्स हैं जिसको ना करके हम अपनी मंजिल को और आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, तो हमारी लाइफ थोड़ी सी आसान हो जाएगी। तो बच्चों मैं यहां पे बात कर रहा हूं neet एस्पिरेंट्स की, चाहे वो इलेवेंथ के हों, चाहे वो ट्वेल्थ के हों, चाहे वो ड्रॉपर के हों, चाहे वो अभी ये कुछ टाइम बाद जो एग्जाम आ रहा है neet का 2024 का, चाहे वो उसके ही बच्चे क्यों ना हो। तो सबके लिए क्यूमुलेटिव एक आपको आइडियोलॉजी बता रहा हूं, कुछ मिस्टेक्स बता रहा हूं जो आपको नहीं करनी है if you are a true NEET aspirant. पहली बात आप देख पा रहे हो लिखी है डिस्ट्रैक्शन। अब ये डिस्ट्रैक्शन का सोर्स कोई भी हो सकता है, ये डिस्ट्रैक्शन का सोर्स कैसा भी हो सकता है, like using of a phone continuously आपके पास फोन है, हर पांच मिनट में पढ़ते समय आप फोन देख रहे हैं, किसका मैसेज आ रहा है, कौन व्हाट्सएप कर रहा है, किसका कॉल आ रहा है, फोन से हो जाओ दूर। प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन तुम्हारी जो लक्ष्य है वो भी तो प्रैक्टिकली हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है ना। अगर हर कोई डॉक्टर बन जाता तो हर कोई उसकी तैयारी करता। अगर तुम ट्रूली डेडिकेटेड हो तो कुछ समय के लिए इसको कर दो स्वाहा। दूसरी बात, सोशल मीडिया से बहुत ज्यादा अगर लगाव है उसको भी करो टाटा बाय बाय, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, अननेसेसरीली उसका यूज करना आप लोगों के लिए सही नहीं है। अब तो बहुत सारे सोशल मीडिया नेटवर्क हैं, चाहे आप फिर स्नैपचैट ले लो, चाहे फिर टेलीग्राम, यूट्यूब। हाँ, अगर आपको कहीं से मिल रहा है कि नहीं यार एजुकेशनल कंटेंट मिल रहा है, हमारी कोई काम की चीज है तो वो करो, बाकी अननेसेसरी थिंग्स को अवॉइड करो।
तीसरी मिस्टेक जो बच्चा करता है और उसको आपको अवॉइड करनी है डिस्ट्रैक्शन के अंदर, वो क्या है? बहुत ज्यादा एक्सेस दोस्ती यारी। हम ये नहीं कह रहे कि भैया दोस्त ना बनाओ, दोस्त के बिना जिंदगी अधूरी है, लेकिन दोस्ती यारी में इतना भी ना घुस जाओ कि घर वाले कहें भैया बच्चा तो पढ़ता ही नहीं है, पूरा दिन दोस्तों के साथ आवारागर्दी करता रहता है, ये चीज नहीं चलेगी। पॉइंट नंबर टू पे आते हैं, नेगेटिविटी। जबरदस्ती का बच्चा माहौल बना लेता है। अब जैसे मान लो जो ड्रॉपर बच्चा है या ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा है, अब अगर 20-25 दिन बाद एग्जाम है तो उसके दिमाग में जबरदस्ती का प्रोकास्टिनेशन होगा, जबरदस्ती के नेगेटिव थॉट्स उसको कवर होते रहेंगे। क्यों? इस समय कहीं कोचिंग वोचिंग आ नहीं रहा है, दोस्तों यारों से मिल नहीं रहा है, अब उसके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज बस रही है, हाय अगर मेरा neet का पेपर अच्छा नहीं हुआ तो क्या होगा, अगर क्वेश्चन पेपर में यही सवाल आ गया जो मैं छोड़कर जा रहा हूं, जो मैं टॉपिक नहीं पढ़कर जा रहा हूं, अगर उसी से क्वेश्चन आ गया तो मैं क्या करूंगा। यही सोच सोच के प्रोकास्टिनेशन कर करके नेगेटिव थॉट्स इतने ज्यादा एक्यूमुलेट हो जाता है कि फिर बच्चा थोड़ा सा अपने आप को डिप्रेस्ड फील करता है। तो try not to be negative, feel positive, positive thoughts लाओ अपने अंदर, ठीक है। हाँ, एक बार फिर मैं बताऊंगा, प्रैक्टिकली नेगेटिव थॉट्स को बिल्कुल रोक पाना असंभव है किसी भी इंसान के लिए, चाहे वो कुछ तैयारी कर रहा हो या ना कर रहा हो, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो हम ही क्यों ना हो, नेगेटिव थॉट्स आते हैं। बट हर समय अगर आप खाली रहोगे तो अपने आप को इंडल्ज रखो, रिवीजन करते रहो, काम करते रहो, पढ़ाई करते रहो, तो ये नेगेटिव थॉट्स आपका कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तीसरी बात आती है टेस्ट एनालिसिस। हमने सर एक्स कोचिंग का टेस्ट ले लिया, वाई कोचिंग का भी टेस्ट ले लिया, जेड कोचिंग का भी टेस्ट ले लिया, लेकिन मॉक टेस्ट दे देकर हो रहे हैं हम परेशान। क्यों? क्योंकि हम जब टेस्ट देकर आते हैं, उसके जब मार्क्स डिक्लेयर होते हैं, उन मार्क्स पे हम फोकस नहीं करते हैं। हम ये देखते ही नहीं है कि हमारी गलतियां कहां थी, हमारा स्ट्रांग पॉइंट क्या है, हमारी स्ट्रेंथ क्या है, हमारी वीकनेस क्या है। अगर वो अगर वो मार्क्स कम आ रहे हैं तो क्यों कम आ रहे हैं। जब हम पेपर करने बैठे थे तो हमारे दिमाग में क्या चल रहा था, किसकी वजह से वो आंसर गलत हुआ। Try to analyse yourself. Test analysis is the important factor जो हम नहीं करते हैं अक्सर, तो इसको करना चालू करो। पॉइंट नंबर फोर है टाइम मैनेजमेंट ड्यूरिंग एग्जाम। ये जो बच्चे बेटा तुम जो neet का एग्जाम देने जा रहे हो, ये तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग कभी कभार फिजिक्स में इतना टाइम दे देंगे कि केमिस्ट्री में नहीं बचता, कभी कभार बायोलॉजी में दे देंगे कि फिजिक्स में नहीं बचता। अरे भैया सबको इक्वल टाइम दो ना, सब अच्छे से पढ़कर आए हुए हैं। 180 मिनट है सिर्फ, 180 मिनट, उसमें से तुमको 200 क्वेश्चंस पढ़ने हैं, 20 क्वेश्चंस को फिल्टर करना है और फिर वो 180 क्वेश्चंस को तुम्हें छांट कर सॉल्व करना है। तो आपका टाइम मैनेजमेंट ऐसा होना चाहिए कि अगर आपको जो चीज अच्छे से आती है, जैसे मान लो बायोलॉजी पोर्शन अच्छे से आता है, फटाफट उसको निपटा डालो। फटाफट निपटाने के बाद अगर आपको लगता है कि यार फिजिक्स मेरी कमजोर है, मुझे उसमें टाइम लगता है, तो फिर उसके बाद केमिस्ट्री निपटाओ, फिर लास्ट में फिजिक्स निपटाओ। कहीं ये ना हो ना कि फिजिक्स के चक्कर में आपका बायोलॉजी केमिस्ट्री छूट जाए। तो इस बातों का ध्यान रखना। चौथी बात, read the question correctly and mark the correct answer. कभी कभार लिखा होता है कि चूज द इनकरेक्ट वन, बच्चा करेक्ट ढूंढ आता है। कभी कभार लिखा होता है चूज द करेक्ट वन, बच्चा इनकरेक्ट ढूंढ आता है। जल्दबाजी, कभी कभार क्वेश्चन देखकर हमारे अंदर एक्साइटमेंट लेवल इतना बूस्टअप हो जाता है कि हमें लगता है अरे ये ये क्वेश्चन तो अभी करा है, इसका आंसर तो ये है सर। और एग्जाम बाहर से बाहर निकले, अचानक से चिंटू से बात हुई, चिंटू तो चला गया एम्स, चिंटू चला एम्स, फिर पता चला, <laughs> फिर पता चला अरे यार सर उसने तो इनकरेक्ट मार्क करा है, हमने करेक्ट मार्क करा है और क्वेश्चन में इनकरेक्ट आया था, सर सिली मिस्टेक हो गई। तो अवॉइड सिली मिस्टेक। यहां पर मैं क्या कहना चाहता हूं, सिली सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करना। अब फिर से आप कहोगे हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी किसी के पास नहीं है, लेकिन जहां तक आप सावधान रह सकते हैं वहां तक तो करो ना बेटा, वहां तक तो चीजों का अप्रोच पर लेकर आओ, सही से क्वेश्चन पढ़ो, सही से आंसर चुनो और तब उसमें आराम से मार्किंग करो, बबल अच्छे से मार्क करना, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। Do not exchange और change study material at last minute. अचानक से एक दोस्त आता है, रामू तुम्हें पता है मेरी कोचिंग में ये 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 चीज और भी ज्यादा पढ़ाई थी और बढ़िया तरीके से पढ़ाई थी। अब तुम पता चले उसके नोट्स देखने बैठ गए, खत्म हो गया खेल। भैया बीस दिन बाद पच्चीस दिन बाद तुम्हारा पेपर है और तुम लास्ट मिनट में दूसरे किसी का स्टडी मटेरियल पढ़ रहे हो, कहां से फिर दिक्कत दिक्कत नहीं आएगी? कंफ्यूजन अपने ये हो गया, अपने पैरों खुद कुल्हाड़ी मारना। क्यों कर रहे हो ऐसा काम? अपने पे विश्वास रखो, अपने पढ़ाए हुए टीचर पे विश्वास रखो और जबरदस्ती का इधर उधर भाग कर कहीं और का स्टडी मटेरियल, कहीं और की टेस्ट सीरीज, ये भी टेस्ट सीरीज, वो भी टेस्ट सीरीज, ये भी नोट्स, वो भी नोट्स, ये भी बुक, वो भी बुक, नहीं नहीं नहीं। जो तुमने पूरे साल या सालों साल जो नोट्स पढ़े हैं, जो बुक्स पढ़ी हैं, उन्हीं को रिवाइज करो, उन्हीं पे विश्वास रखो। हर जगह एक ही चीज है बेटा, कहीं पे कुछ अलग नहीं है। अगर सॉल्यूशन चैप्टर तुम्हारे टीचर ने सॉल्यूशन चैप्टर में राउल्ट्स लॉ पढ़ाया है तो वहां पर भी राउल्ट्स लॉ पढ़ाया है, सेम चीजें हैं, सेम फॉर्मूले हैं, कहीं कुछ नहीं बदलता है, ये सिर्फ मिथ है, ठीक है। तो लास्ट मिनट के टाइम में अपने टीचर पे, अपने नोट्स पे कॉन्फिडेंस रखना, ये तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा एक ट्रुथफुल साबित रहेगा।
Do not panic unnecessary. जबरदस्ती का हवा मत बनाइए। अपने सीनियर से बात करके, अपने आस पड़ोस से बात करके, दोस्तों से बात करके जबरदस्ती का पैनिक वाला एनवायरनमेंट मत क्रिएट करिए कि अरे यार NEET पेपर है और उसमें तो फिजिक्स बड़ी टफ आएगी, अरे यार वो बायोलॉजी वाला बच्चा तो फिजिक्स और कैलकुलेशन कर ही नहीं पाता है, बस खत्म। अब जब तुम खाली बैठोगे रात के बारह बजे के बाद, तुम्हारे पास ये सारी बातें एक तरफ से चालू होंगी और आपकी धज्जियां उड़ा देंगी। तो try to avoid the unnecessary panic situation जिससे आपको घबराहट हो। ज्यादा बात करनी ही नहीं किसी से, ठीक है, ज्यादा किसी की सलाह लेनी ही नहीं। तुम सीनियर हो, ठीक है भैया हम आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, तुम दोस्त हो, ठीक है भैया हम तुम्हारी इससे प्यार करते हैं, लेकिन हमको तुमसे NEET, अब NEET आ रहा है पच्चीस दिन बाद, हमको तुमसे बात ही नहीं करनी है, कुछ नहीं, NEET से रिलेटेड तो बिल्कुल नहीं करनी है। तुम पता चले कौन सा नेगेटिव पॉइंट फेंक डालोगे और हम उसी को सोचते रह जाएंगे। Next, make realistic time table. भले तुम तुम्हारे NEET को पेपर को एक साल है या दो साल है या तुम अभी आए हो या तुम्हारा पच्चीस दिन बाद है, टाइम टेबल हमेशा ऐसा बनाओ जिसको तुम अप्रोच कर सको। क्योंकि जब हम टाइम टेबल के हिसाब से चलते हैं, भले ही दिन में तीन घंटे पढ़ो, भले ही दिन में छह घंटे पढ़ो, लेकिन फिर डेली पढ़ो, उस हिसाब से पढ़ो ताकि तुम्हें कॉन्फिडेंस अचीव हो कि जो मैं लिख रहा हूं वो मैं हासिल कर पा रहा हूं। ये नहीं कि कल मैं उठूंगा सुबह साढ़े तीन बजे और डे वन उठे कितने बजे? सुबह दस बजे। नाश्ता पानी नहा धोकर पढ़ने कितने बैठे, कितने बजे बैठ रहे हैं? दोपहर को तीन बजे। खत्म हो गया खेल, आधा दिन दोपहर तो चला गया। So make, try to make realistic time table. जैसे सुबह छह बजे उठ गए, पांच बजे उठ गए, एक्सरसाइज किया, फिर थोड़ा सा वॉक किया और फिर खाना पीना खाकर सात बजे तक, साढ़े सात बजे तक, आठ बजे तक पढ़ने बैठ गए। इट्स अ रियलिस्टिक, है ना। एक्सरसाइज, जैसा कि मैं कह ही रहा था कि उठने के बाद थोड़ा सा एक्सरसाइज करो। हम लोग क्या है ना कि एक्सरसाइज करना भूल गए हैं। राम राम सारे आने। इसकी वजह से समझ में आ रहा है कि हम लोगों के जीवन में जो ये डिप्रेशन वर्ल्ड है या जो नेगेटिव थॉट्स हैं, इनको अगर एलिमिनेट करना है तो उसका एकमात्र सहारा है योगा करो, एक्सरसाइज करो। Mentally, physically exercises day by day is having their own importance, अलग लेवल पे इंपॉर्टेंस बना रही है। ये जो स्ट्रेस है ना, चाहे आप बच्चे के लेवल पे ले जाओ, चाहे आप किसी के प्रोफेशनल लेवल पे ले जाओ, टीचर्स लेवल पे ले जाओ, हर किसी को नेगेटिव और डिप्रेशन आ रहा है। लेकिन हमको उससे बचना है तो एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, जो कि हम एज अ NEET स्टूडेंट या जेई स्टूडेंट नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि हमें लगता है अरे यार हम तो फिट हैं। अरे बाहर से फिट नहीं होना चाहिए, यहां से फिट होना चाहिए, दिमाग से। प्राणायाम करो, ठीक है, बाबा रामदेव को देखो तो करने से होता है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रिवीजन, रिवीजन आपका सॉलिड होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपने क्लास नोट्स पढ़े उससे रिवीजन नहीं हो पा रहा है, आपके पास उम्मीद सीरीज आ रही है, उम्मीद सीरीज चल रही है मतलब, है ना, और भी एक दो सीरीज है, हर, हर आपके pw में इस समय वन शॉट्स चल रहे हैं। जो टीचर पसंद आए, जो सीरीज पसंद आए, वन शॉट देख लो वीडियो, क्लास नोट्स रिवाइज करो, एनसीईआरटी पढ़ो, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करो, एनसीईआरटी के पी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर करो, पीवाईक्यू करो। इसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है, neet तुम्हारे कदमों पे, ठीक है, neet तुम्हें हासिल हो जाएगा। बी कंसिस्टेंट, कुछ भी करो, चाहे वो टाइम टेबल बनाओ, चाहे वो एक्सरसाइज करो, चाहे वो पॉजिटिव थिंकिंग हो, सबके लिए कंसिस्टेंट रहना है। टेस्ट देना है, कंसिस्टेंट रहना है, नोट्स बनाने हैं, कंसिस्टेंट रहना है। बिकॉज कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंसी जो होती है ना, इट इज अ सक्सेस, जो सक्सेस की जो की होती है, एक तरीके से कह लो, सक्सेस की जो की होती है ना, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कंसिस्टेंस रहना। अगर आपने कभी महेंद्र सिंह धोनी का कभी भी इंटरव्यू देखा हो तो वो कहता है इट इज नॉट इंपॉर्टेंट कि आपने एक मैच में 100 रन बना लिए और फिर अगले 3-4 मैच आप जीरो में आउट हो रहे हो। नहीं, हमें ऐसे प्लेयर नहीं चाहिए। हम अपने चेन्नई सुपर किंग्स में वैसे प्लेयर्स रखते हैं जो हर मैच में कुछ ना कुछ कंसिस्टेंसी दिखाता है। मतलब it's just for example I am saying कि आप ये नहीं कि आज मैंने मम्मा दो, 10 घंटे पढ़ लिया है और अब मैं आगे आने वाले 4-5 दिन कुछ नहीं पढ़ूंगा। ना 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 ना, ये तो कोई बात ही नहीं हुई। आज अगर 10 घंटे पढ़े हो तो कम से कम कल परसों नरसों 8-8 घंटे तो पढ़ो यार, ना। एक आध दिन चलो एक्सेस हो गया, एक दिन हल्का सा कम हो गया, चलता है, लेकिन बी कंसिस्टेंट। ऐसा नहीं कि 2 दिन 3 दिन कुछ पढ़ाई ही नहीं करी, कुछ रिवीजन ही नहीं किया। फिर कंसिस्टेंसी, जैसे मान लो कोई 11th क्लास का बच्चा है या 12th क्लास का बच्चा ही वीडियो देख रहा है, तो डीवीपी सॉल्विंग्स करनी है, मॉड्यूल सॉल्विंग करने हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, या किसी प्रकार का रिवीजन करना है, उसमें भी आपको कंसिस्टेंट रहना है। ऐसा नहीं है कि आप बैकलॉग क्रिएट करते जा रहे हो। तो अगर आपके जीवन में ये वर्ड आता है ना बैकलॉग, तो वो फिर कभी खत्म नहीं होता है यार, बड़ा मुश्किल होता है यार इसको खत्म करना। Avoid this. तो बच्चों ये कुछ 11 मिस्टेक्स थी जो मुझे ऐसा लगता है बीइंग अ neet एस्पिरेंट आपको अवॉइड करनी चाहिए। आई होप कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ, अ, पॉजिटिव वाइब्स आई होंगी, आपको कुछ नई सीख मिल रही होगी। तो मैं सागर विद्यार्थी यहां से साइन ऑफ करता हूं। All the best and best of luck for your upcoming exams and for your future.